बॉनिक इस्टूरेंड, हम आज इसमें एक इंपोरेंट चेप्टर का डिसकस करेंगे, जो आपके BAC लेवल का, MEC लेवल, CSIR, NET, GRF, GATE, और SAE, Medical Inters और PHG Inters में आते हैं, तो हम आज इसमें कुछ आपके जो कार्बोनिल कमपॉंड होते हैं, उनका हमें रेखेंगे कि कैसे हा पॉइंट में हम डिसकस करेंगे, बहुत आसान है, पॉइंट में जैसी डिसकस करेंगे, तो हर पॉइंट से आपके डारेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट तो यह मैटल कार्बोनील, कहते हैं, जब भी कोई सेंटर्ल मैटल से डारेक्ट आपका CO, कार्बन नमा अच्छाइ एक टाइज दे होगा, तो इस काम क्या कहते हैं, मैटल कार्बोनील कहते हैं, मैटल कार्बोनील, यह हो गया, मैटल कार्बोनील, एम आपका टांजेशन मैटल होगा, जो प्रिवेज वीडियो में हम डिस्कॉस कर तुके हैं, 3D, 4D, 5D, तो रेच्चे इसमाह में एक इंपूर्ट एंप पर बात कर रहे हैं, मैटल कार्बोनील, यह आपका कोई मोलीकूल है, मैटल कार्बोनील, तो इसका हमें हाइडर से जोमिट्यों सेब निकालना है, तो पॉइंट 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 डिसकॉस करते हैं, जिससे डायक्ट क्वेशन आएंगे, बाह इंटरस्टोर होने वाला है, कैसे आप करोग बाकि जितने भी मैटल कार्बोनील होते हैं, उनका भी आप ऐसी बिसकॉस कर सकते हैं, वह हम नेक्स वीडियों बताते रहेंगे, तो देखें, इंटरस्टोर, नमबर फर्स की पॉइंट में हम निकालेंगे, वही भी आपको मैटल कार्बोनील दे दिया है, तो सबसे पहले यह करते हैं, कि वो सेंटल मैटल आटम का ऑक्सीडेशन इस्टे निकालते हैं, ऑक्सीडेशन इस्टेट, ऑल्वेस सेंटल मैटल के निकालता है, तो इसमें क्या है, एफी प्लस निकालते कैसे हैं, फाय इंटू सी ओ, इसके उपर प्लस वन दिया होता, तो यहां प्लस वन तो देखिए, निकालते कैसे हैं, CO आपका कारम वहाँ और साइड है, जो भी आपके नीटल मॉलिकुल होते हैं, यानि जिनकी बैलेंस इच्टेर जीरो होती है, एक प्रेशन का आपका डायरेक्ट वहें से बन जाएगा, जीरो, यहां कुछ नहीं दिया तो इसके मीनिंग क्य है, जीरो, Fe, प्लस 5 इंटु, CO, कारवन, मॉनो अक्साइड, यानि कारवनी ग्रूप कहते हैं, तो इसके आपका डायरेक्ट वहें तो इसके अच्टेर जीरो होती है, Fe, प्लस 5 इंटु, जीरो का मीनिंग जीरो होगे, तो Fe के अक्साइड जीरो है, जीरो, Fe is equal to 0, तो डायर में आपका अल्वेज, मैटल कारवनील का अक्सिदेशन इस्टेर क्या होती है, जीरो, तो इसके मीनिंग इंपुरेंट है, point to point, सबसे पहले हमने अक्सिदेशन इस्टेर निकाल दिया, सेकिन पॉइंट देखिए, सेकिन पॉइंटों हम निकालते हैं, सिस्टम, सिस्टम ब इतने इलक्टॉन है, वो देखा जाएगा, देखिए, पहले इसमें इसमें डिस्कस क्या था, स्कंदिनियम, टैटिनियम, वनारियम, क्रोमियम, मैंगनी, स्पिरस, यानि इसमें सिक्सिपोजिशन पर है तो एक इलक्टॉन होते हैं, तो यह आज जाएगा, 3D, 6E, 6E, 4S, 2, यह आगे है इसका सिंपल अक्षिजिशन इस्टेट, लेकिन डिस्कस करते हैं, हमारे इसमें सियो कैसा लिगेंड है, स्टॉन लिगेंड है, इस्टॉन लिगेंड, दो कंदिसन आगी, एक को न्यूटरल लिगेंड है, दूसरा क्या है, स्टॉन लिगेंड, स् पर आपका विग लिगन है जैसे ह्ट्री ओ की बात करें और हलोजन की बात करें ये होते हैं आपके विग लिगन जो इलक्रोनों को प्रें नहीं कर सकते हैं तो डिसकस करते हैं ये क्या हो जाएगा दोके रवी इलक्रोन आपके एक किस्म आजाएंगे डी माझेंगे 3D-AID system और फिर आपका डीवलोग का है और स्टॉंग लिगन है तो 3D64 अश्टू को इसने क्या कर दिया प्यर कर जो एलेक्रोन को 3D8 सिस्टम तो एक क्वेश्चन आपका यहां से बन गिया है यह भी डालेक्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट आम बात करते हैं इसकी फैल्ड कॉंप्लक् भी आपको ओते हैं वह आपको क्या ठीक डिन कर कर दिंगे यह कर दिंगे तो क्या हो जएगा यह स्टॉंप्लक्स होो जाएगा अजर्ट बीगन है तो आपको तो हाइस्कन कंप्लेक्स हो जाएगा हम इसको निकाल देखे दी में होते हैं आपके कितने हैं दी में आगे आपके 5 और बीटर 1 2 3 4 5 यह हो गया 4S इसको SS नोट कर लिंगे 3D 6 1 2 3 4 5 6 4S 2 यहां पर लिख दियते हैं में 3D 6 4S 2 तो दीखे अभी अपर लिखन रगान कुतने हैं यह दिखे जो उपर को होता है जिसका 2 6 होता है स्क्रीन क्लेस आप जो मीचे को इंटी क्लोप है इसका होता है मैनिस आप जीरो हो जाएगा यह भी कैन सी यह भी कैन सी यह हैं पर आपके कितने हैं वन, टू, ट्री, फोर, फोर, इंपर इलक्रोन है, जो मैं अगर हम इसमा हम क्या डाल दिंगे, C, O, स्ट्रॉंग, लिगेंड, टो स्ट्रॉंग लिगेंड का विएग कैसा होता है, वो इलक्रोन को प्येर कर देता है, टू के टू इलक्रोन इज़र आ जाएंगे, स्ट्रॉंग लिखना को प्यात्व, प्लस आ माईनस pense, लिगेंड, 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 तो यह आपका उपर जो था, हाई-spin complex लेकिं strong ligand ने इसको क्या गुना दिया, low-spin complex, तो complex कैसा है, low-spin complex. तो कभी भी condition ने देखना कि strong जीग रण होगा, तो आपका क्या आ जाएगा, low-spin complex आ जाएगा direct question, सारा metal कार्गनली के लिए है, फूर्थ मा हम गेखते हैं, hybridization, ये important part है, Hydration Hydration निकानदे के लिए आपके तीन पॉइंट होते है नमबर फ़स्ट पॉइंट Ground State of Fe Metal यानि जो भी डिस्कस करते हैं वो Always किसके लिए होता है Central Metal के लिए तो यह इसमें देखिए One Fe है High Feo है जो सबसे Low Amount में होता है Fe आपका Central Metal है एटम हो गया Co आपको Legand हो गया तो इसका Coordination Number कितना है 5 यानि Total Number of Legand is known as Coordination Number तो हम सबसे पहरे देखिए Ground डिस्टेज जब उसमें Legand नहीं था उस Condition में इसके Electron कैसे बिएड कर रहे थे यह वाला तो यह हो जाता है Ground डिस्टेज इसका 3D 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4S, 2 यह आपका इसका हो गया Ground State Second Point होता है Excited State Excited State में जैसी Co आपका इन होता है तो यह वाला सिस्टम बन जाता है 1, 2, 3, 4, 5 Orbital होते हैं 4S, 4P यहाँ भी 4P 0 है 3D 6, 4S2, 4P 0 जैन देखें क्या हो जाएगा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 यह 8 हो गया आपका Excited State As such ऐसे रिद्वेटे हैं जैसी लिगन गया देन इसकी वाला सिस्टम हाइडरेशन आजाएगा Hybridization of FeCO5 molecules इस molecule का कैसे निकार नहीं देखें इसमें क्या करते हैं ऐसे जिसको नोट कर लिएगे 1, 2, 3, 4, 5 4S 40, 0 इसमें होगे आपके 8 electron अब ध्यान दीजिए CO जो है आपका Strong Legan है लेकिन कैसा Bond बनाता है Coordinate Bond Coordinate Bond में हम क्या करते है कि CO आपना electron किसको देगा M को देगा वो भी 2 electron देगा तो Coordinate Bond बनाएगा तो इसके लिए Orbital खावी Orbital चाहिए होते हैं तो कितने लिएन है 5 लिएन है तो देखें कैसे बनाएगा और दूसर देखें जब क्या होता है एक important point इसमें और आजाएगा भी अब हम discuss करेंगे अब इसमें देखें 5 CO है यह molecule में तो 1 इसके electron को हम क्या करते हैं process हो करते हैं यानि कोडिये बन देखें हम previous chapter में बता चुके हैं 1, 2, 3, 4, 5 तो इसमें आप क्या लगा दोगे CO triple bond लगा दो C triple bond O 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 यह आपका आज जाएगा 1D 1S 3P 3 DSP 3 hybridization यह एक और important हो गया जो direct question हाएगा यह हो गया DSP 3 hybridization आगया अब इसके बाद हम बाद करते हैं 4 point का 50 point की 50 point को हम देखते हैं Geometry Geometry क्या होती है Geometry देखिए जड़ अगर DSP 3 होता है तो इसका होता है trigonal bipyramidal Trigonal Bi Pyramidal यह इसकी जड़निती होगी यह next important point होगी है जो direct question आएगा यह हो गया 6 महाँ हम इसका देखते हैं यानि trigonal bipyramidal कैसे होता है तो उसका हम डिसकेश करेंगे आपका 3D में जिसके आपके क्या हो तीन एंगल हो triangle यह हो गया इसको डॉटेर से दिखाते हैं 1,2,3 देखे जैसे इसको समझ लीजिए 1,2,3 यह हो गया इसको इसको अपर को आएगा तो इसको हम कहेंगे पिरैमिडल यह नीचे को आएगया तो उसके कहेंगे बाई पिरैमिडल के इसमाम कोई भी plane में plane of symmetry है तो इस बोल्ड की तो हम इसमें ऐसे दिखाने सकते हैं तो उपर वाले को हमने ऐसे दिखा दिया C triple bond O नीचे वाले को हमने ऐसे दिखा दिया C triple bond O यानि इसका safe यह हो गया 1,2,3 एक उपर को off the plane दूसरे below the plane तो बाई पिरैमिडल कैसे नाम हो गया प्राइगोनल है और अगर वन ही होता उपर को सी हो तो पिरैमिडल हो जाता है दो है तो एक नीचे उपर off the plane, below the plane तो क्या हो गया प्राइगोनल बाई पिरैमिडल अब देखें next point यह आपका theoretical के लिए आएगा जो प्राइगा और जो objective प्राइग के question आते हैं जिनका बैरेक्ट के कर सकते हो मैंने इसमें discuss कर दिया है seven point number of unpaired electrons यह तो आसा नया लग रहा होगा आपका number of unpaired electron इसको denote हम करते हैं small n से देखें जो अर्बिटर ना रखा है एक और बिटर में आपके maximum 2 electron आसकते हैं one two तो यह भी प्र है यह भी प्र है यह भी प्र है यह भी प्र है वो जो single electron नहीं है अगर यह ऐसा होता तो यह npaired कहलाता तो यह ऐसा है सबके सब paired है तो npaired electron 0 तो यह भी पुछा जाता है कि तो यह भी आपको complex से दिया होगा उस complex समय number 1 pd electron कितने है तो आपको निचानना आना चाहिए strong legion से पता चिल जाए जो रही नहीं कि आपका strong legion हो तो उसमें clear करके आपका एंपीड एलेक्राइज जीरो आजाए जबीकि इसमें तो आपका even number था अगर odd होता तो नहीं आता suppose कि इसमें क्तनी होते 7 होते 246 यह रहता तो इसमें एंपीड एलेक्राइज हो नहीं जाता तो आपको कह जहान जोने है कि electron आपके even है 246 यह odd है 1, 3, 5, 7, 9 तो इसमें आपके depend करेगा तो अंपीड एलेक्राइज आपके इसमें कितनी आगे 0 आगे 8.0 इंक्रिएंट है magnetic nature अगर ध्यांदीजे कोई भी कॉंप्लेक्स में at least 1 अंपीड एलेक्राइज आजाता है यह वाहीं बात की थी अंपीड की तो वह हमेंसे आपका तैसा होता है पैरा मेंगेटिग नीचर का होता है अगर नमबर आगे एलेक्राइज एलेक्राइज जीरो होगे तो आपका डाय मेंगेटिग होता है यानि इसमें एलेक्राइज एलेक्राइज कितने है जीरो है तो मेंगेटिग नीचर दाया मेंगनेटिक यहीं भूत इंपोरेंट है तो हम फॉस यह चीज और करते हैं ध्याँ दीजिए यहाँ पर नोट करके लिग लेते हैं यह डारेक्टर क्वेश्चन है मेटल कार्बोनिल बॉन्डिंग यानि जो आपकी मेटल कार्बोनिल है यहाँ दीजिए जो इलेक्टर्ण को ट्रांसपर कैसे होता है लिगेंट तू मेटल यानि ब्रैक्टिट में देखेंगे M C सॉरी M L लिगेंट से इलेक्टर्ण कहां को ट्रांसपर हो रहे हैं मेटल की तरफ ट्रांसपर हो रहे हैं बनता है आपका sigma bond, then second point है इसका metal to ligand, metal to ligand electron transfer, तो इसमें क्या बनेगा, इसको हम दिखाते हैं ml, यानि m से electron कहां चलेगे, इसको क्या कहेंगे, पाई bond, इसमें बनता है पाई bond, इसमें बनता है सिग्मा bond, ये भी ध्यान दीजिए, next, एक पॉर्सन हो रहाता है, क्योंकि electron किसमें दीए, legal to metal हुआ, बार में हो गया, metal to legal, तो इसमें आपको इसको कहते हैं, पाई bond, और इस पाई bond को ही कहते हैं, बैक ब है, ये देखिए, इससे जो-जो question बनेंगे, मैंने आपको easily बता दिया है, तो और question को है, आसे कर सकते हो, तो ये metal carbon बनाके, next में हम इसमें और discuss करेंगे, तो तक तक आप आप इसकी squeeze ले लिगे, thank you so much.